Good morning students, welcome to class fifth. I am your English teacher. बच्चों, आज मैं आपको इंग्लिश लिटरेचर का lesson six Gandhi ji childhood पढ़ाती हूँ। इसका मीनिंग है गांधी जी का बचपन। I must have been about seven when my father left Porbandar for Rajkot to become a member of Rajasthani court. मैं लगभग सात वर्ष का रहा होऊँगा जब मेरे पिता राजस्थानी कोर्ट का सदस्य बनने के लिए पोरबंदर छोड़कर राजकोट आ गए थे। There I was put into a primary school and I can well recollect those days, including the names and other particulars of the teachers who taught me. वहां मुझे प्राइमरी स्कूल यानी प्राथमिक विद्यालय में डाल दिया गया था। मैं उन नामों और दूसरे विवरण के बारे में अच्छी तरह याद कर सकता हूँ जो टीचर्स उन दिनों मुझे पढ़ाते थे। As at Porbandar so here there is hardly anything to note about my studies. मेरे अध्ययन के बारे में शायद ही पोरबंदर में यहाँ कोई ऐसा नोट हो। I could have been only a mediocre student. मैं केवल एक साधारण विद्यार्थी हो सकता था। From this school I went to sub urban school and thence to the high school, having already reached my twelfth year. इस स्कूल से मैं उपनगरीय स्कूल अर्थात सिटी के स्कूल में ही उसी नगर के स्कूल में गया और, और उसके बाद हाई स्कूल में। पहले से ही मैं बारह वर्ष का हो गया था, अर्थात हाई स्कूल में जाने से पहले ही मैं बारह वर्ष का हो गया। I do not remember having ever told a lie during this short period either to my teachers or my schoolmates. मुझे याद नहीं है कि मैं शायद ही मैंने कभी इतने कम समय में अपने मित्रों या अध्यापक से कभी झूठ बोला हो। I used to be very shy and avoided all company. मैं बहुत शर्मीला हुआ करता था और मैं उनकी कंपनी अर्थात उनके साथ से बचता था। My books and my lesson were my sole companions. मेरी पुस्तकें और मेरे लेसन्स जो थे वो मेरे साथी थे। To be at school at the stroke of the hour and to run back home as soon as the school closed, that was my daily habit. कई घंटों तक स्कूल में होना और जैसे ही स्कूल बंद हो जाना जल्दी से जल्दी दौड़कर घर वापस जाना, यह मेरी रोजाना की हैबिट थी, यानी डेली की हैबिट यानी आदत थी। I ran back because I could not bear to talk to anybody. मैं इसलिए दौड़ा करता था, मतलब इसलिए घर जाता था क्योंकि मैं दूसरे लोगों से बात करना पसंद नहीं करता था, मतलब मैं उनसे बात करना सहन नहीं कर पाता था। When I was just a child of about 15, I felt guilty of stealing a bit of gold from my brother's armlet. जब मैं लगभग 15 वर्ष का था, मैंने अपने भाई के आर्मलेट यानी बाजूबंद से सोने का एक टुकड़ा चुरा लिया था। उसके लिए मैं स्वयं को दोषी महसूस किया It could not have been discovered by anyone, but it could not bear to live with that guilt.
करता था।
उसे किसी के द्वारा भी ढूंढा नहीं गया था, लेकिन मैं अपनी गलती के साथ रहना सहन नहीं कर पा रहा था, मतलब मैं अपनी गलती के साथ में बहुत शर्मिंदा था। I decided to confess my father, who was very sick at the time, but did not dare to speak. मैंने अपने पिता के सामने अपना अपराध यानी अपना दोष, अपनी गलती स्वीकार करने का निर्णय किया, जो कि उस समय बहुत बीमार थे, लेकिन मैं उनके सामने बोल, बोलने की हिम्मत नहीं कर पाया। So I wrote a letter in which I confessed my crime, asked punishment for it with special mention not to punish him and pledged never to steal in future. इसलिए मैंने उन्हें एक पत्र लिखा जिसमें मैंने अपने अपराध को स्वीकार किया और अपने लिए मैंने इसका पनिशमेंट भी पूछा और यह मेंशन किया कि इसके लिए वे स्वयं को दंड ना दें, और मैंने प्रतिज्ञा की कि मैं कभी भी भविष्य में चोरी नहीं करूँगा। With trembling hands I handed out that letter to father. अपने कांपते हुए हाथ से मैंने अपने पिताजी को वह लेटर यानी वह पत्र दिया। After reading it there were tears trickling down his cheeks. उस पत्र को पढ़ने के बाद उनके गालों पर आँसू की धाराएँ बह गईं, अर्थात उनके गालों पर आँसू के झरने बह गए। He tore up and note and remained wonderfully peaceful. उन्होंने उस नोट को फाड़ दिया और आश्चर्यचकित होकर शांतिपूर्वक रहे। I who had expected him to get angry and scold me learnt a lesson which I would never forget. मतलब मैंने सोचा था कि वो मुझे डांटेंगे और मुझसे गुस्सा होंगे। Learn a lesson which I would never forget. उन, उनका पढ़ाया हुआ ये पाठ मैं कभी नहीं भूलूँगा। Only he who is smitten with the arrows of love knows its power. उन्होंने मुझे जो है प्रेम के तीरों से पीटा, जो कि जिनकी शक्ति बहुत अधिक थी। This was for me an object lesson in ahimsa. इस शक्ति को मैं जानता हूँ, इसलिए अहिंसा का मेरे लिए ये एक लेसन यानी पाठ था। Then I could read in it nothing more than a father's love, but today I know that it was pure ahimsa. जब ऐसी अहिंसा प्रत्येक वस्तु और प्रत्येक व्यक्ति के साथ सम्मिलित होती है, यह प्रत्येक वस्तु को टच करती है और परिवर्तित करती है, तो अर्थात इसका मीनिंग ये हुआ कि अगर हमें कोई परेशान कर रहा है या कुछ कर रहा है तो हम उसे सजा देने के बजाय यदि प्रेम से उसे समझाएँ तो वह उसके लिए ज्यादा अच्छा होगा और वह भी, वह स्वयं भी दूसरों के साथ भी ऐसा ही व्यवहार करेगा। अर्थात अगर हम किसी के साथ अहिंसा का व्यवहार करेंगे तो वह भी दूसरों के साथ अहिंसा का व्यवहार करेगा और प्रत्येक को परिवर्तित कर देगा। This is no limit to its power. इसकी शक्ति की कोई सीमा नहीं है। बच्चों, आज मैंने आपको ये चैप्टर एक्सप्लेन किया। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इसका वर्क।